नमस्कार दोस्तों आज हम सीखेंगे विटाल टेस्ट के बारे में और quality और quantity टेस्ट लगाएंगे यह हमारे पास slide है और slide में आपको दिख रहा होगा mention किया हुआ है labeling OH, positive control H, BH और negative control तो अलग-अलग circle दे रखें हैं 6 circle आपको जो slide में मिल जाते हैं और इस तरीके से आपको antigen मिल जाते हैं salmonella typhi और para typhi का और positive control भी साथ में मिल जाता है typhi ORH है और para typhi AH और BH है और इस तरीके से antigen आपको मिल जाते हैं और आपको test लगाने के लिए आपके पास यह slide है और उसके बाद यह antigen हैं आपके पास और आपको चाहिए होगा sample के तोर पर serum और जैसे कि आ color से आप पहचान जाते हैं उसी तरीके से इसमें भी color अलग दे रखे हैं ताकि आप इनको identify कर सकें और यह experience से आता है जैसे जैसे आप काम करते हैं तो आपको पता चल जाता है कौन से color का कौन से antigen है तो इसे साब से color बहुत एहमियत रखता है आपको पहचानने के लिए भ फिर color आपको देखने को नहीं मिलता है यह हमारे पास serum का sample है और हमने centrifuge कर लिया है हमारे पास plenty में serum का sample है जिसका हमें test perform करना है और सबसे पहले हम quality test इसलिए लगा रहे हैं ताकि हमें मालूम चल सकी कि कौन सा antigen में agglutination आएगा केवल उसी का हम जो है quantity test लगाएंगी क्यो इसके लिए हम सबसे पहले जल्दी जल्दी जो है quality test लगा लेते हैं इसके लिए आपको 50 microliter आपको serum सभी में add कर देना है one one drop कहने का मतलब कि one drop 50 microliter ही होता है मैंने 50 microliter serum सभी में इस तरीके से सावधानी पूरवक आपको add कर देना है circle के बाहर नहीं होना चाहिए circle के अंदर ही आपको रखना है ताकि अगर circle के बाहर चला जाएगा एक दूसरे से वो mix हो जाएंगे जब आप antigenate करेंगे तो इस बात का विसेस ध्यान रखना है एक दूसरे से mix ना हो प्रपर तरीके से circle जो बना रखा है उसी के अंदर ही आपको यह drop add करना है तो सभधानी पूरवक यह test perform करें जब आप test लगाते हैं तो विसेस तोर पर उसी बात का ध्यान रखना है और जब आप mix करते हैं उस समय हमें ध्यान रखना है कि जो stick हम use करते हैं चाहे कुछ भी आप use करें mix करने के लिए तो एक ही side का इस्तेमाल सभी में ना करें अलग-अलग side ले करके आपको mix करना है ठीक है ताकि contamination के chances ना रहे हैं अब हमें जो है serum one one drop हमने add कर लिया इसके बाद o वाले में हमने o का one drop डाल दिया antigen बहुत आसान है यह उसके बाद हमने h उठाया और h वाला antigen one drop हम h वाले circle में डाल देंगे touch नहीं करना है विसेश ध्यान रखना इस बात का उपर से ही आपको drop गिराना है touch ना हो इस बात का विसेश ध्यान रखने नहीं तो contamination हो जाएगा और आपका antigen फिर किसी काम का नहीं रहेगा तो इस बात का आपको विसेश ध्यान रखना है अब यह h वाला है तो h वाले circle में हम add कर देंगे one drop उसके बाद bh bh ले करके और antigen जितने भी है इनको अच्छे से आप mix करने है mix करने के बाद यह आपको use करना है test लगाना है इस तरीके से आपने bh ले लिया one drop और bh लेने के बाद अब आप positive control अगर आपको लगाना है आइडिया नहीं है तो positive control आप लगा सकते हैं positive control के लिए कुछ नहीं one drop जैसे आप sample one drop लेते हैं तो one drop यह positive control भी आप ले सकते हैं one drop लेने के बाद कोई सबी antigen आप उसमें डाल देंगे वो positive agglutination उसमें so करेगा ही करेगा तो आपको देखने के लिए आसान हो जाएगा कि agglutination कैसे आता है positive control का यह मकसद होता है और negative control भी आप लगा सकते हैं अगर आपकी एक्छा है तो वो तो simple है agglutination नहीं आता है तो आपको तो पता चल दी जाता है कि agglutination कैसा होता है और जिस agglutination नहीं होता है वो कैसा होता है अब यह हमने सब में जो है 1-1 drop हमने add कर लिए हैं सारे में अब हमें इसको mix करना है तो mix करने के लिए हमारे पास stick है और इससे हम mix कर रहे हैं और एक side से एक ही circle में हमें mix करना है circle के बाहर नहीं जाना चाहिए और दूसरा साइट करने के बाद दूसरे में हमें मिक्स करना है ठीक है तो प्रॉपर तरीके से मिक्स करना है आप देख सकते हैं और दूसरा साइट लेकर के दूसरे सरकल में मिक्स करना है इस बात का विसे इस ध्यान रखना है मिक्स करते हैं जल्दी जल्दी में कभी-कभी यह हो जाता है कि एक ही साइट से हम दो जगे मिक्स कर देते हैं उसमें कंटामिनिशन हो जाएगा और फाल्स रिजल्ट के चांसे बन जाते हैं तो इस तरीके से मिक्स करने के बाद सल्मनिला, टाइफी या पैरा टाइफी कोई भी अगर प्रिजेंट है एंटीबडी आपके बोडी में बना है ठीक है? तो एंटीबडी बनता है अगर आपको इंफेक्षन है बेक्टरियल इंफेक्षन किसी भी चीज का चाहिए वायरल हो कोई भी infection होता है तो उसके against हमारा body antibody बनाता है उसी चीज़ को हम detect करते हैं तो अब आप यहाँ clear देख सकते हैं H वाले में आपका agglutination आ रहा है और positive control में agglutination आ रहा है बाकी 3 में नहीं आ रहा है agglutination इसका मतलब H में जो है कही ना कही H वाला antibody आपका है आपके body के अंदर तो वो चीज़ 100 हो रहा है इसमें और इसमें clear देख रहा है तो अब हम केवल H वाला ही dilution बनाएंगे और देखेंगे क्या सच में infection का level कितना है या फिर इसका हम जो है जो quantity test लगा रहा है quantity कहां तक आ रहा है ठीक है तो हमने जैसे कि यहाँ पर एक skip कर रहा है 1 is to 20 रेसो नहीं लगाएंगे और 1 is to 40 से start करेंगे 1 is to 40, 1 is to 80, 1 is to 60 और 1 is to 320 तक तो इसके लिए sample कितना लेना है उपर मैंने mention कर दिया है dilution बना करके, labeling करके और 40 microliter first वाले में ले लेंगे ठीक है तो serum ले सकते हैं आप यहाँ पर touch कर सकते हैं मैं उपर से add कर रहा हूँ क्योंकि drop आ रहा है और touch कर सकते हैं आप और mix भी कर सकते हैं तुरंट उसको फैला सकते हैं अच्छे से ताकि 1 drop जब आप add करेंगे बाद में जो antigen है तो दिक्कत नहीं होगा mix करने में उसके बाद 20 सेट करने के बाद micropipate से और 20 microliter आपने serum 1 to 80 वाले ratio में जो है circle में आपको add कर देना है तो इस तरीके से आपने add करना है उसके बाद आपको 10 microliter सेट करना है यह बहुत आसान है इस तरीके से आप सेट करके sample उसमें add करते रहेंगे तो यह आपका dilution तयार होता जाएगा और 10 microliter सेट करने के बाद आपको यहाँ पर 10 microliter जो हमने labeling करके रखे हैं तो मैंने slide में actually labeling नहीं किया है page में लिख करके रख दिया है ताकि आपको clear दिखाई दे सके और समझ में आ सके और 5 microliter वाला जो है हमने नीचे लिया हुए है H वाले circle में तो वो जो है 1-2-3-20 का रेसो बन जाएगा उसमें तो इसलिए हमने तो नीचे ले रखे हैं तो इस तरीके से 10 microliter यहाँ पर आपने सेंपल देना है और सीरम का सेंपल उसके बाद 5 microliter सेट करने के बाद 5 microliter आपको नीचे जो circle है उसमें आपको add कर देना है तो कुल मिला करके 1-2-3-4 4 circle हमने इस्तेमाल किये हैं और 4 dilution जो है हमने बनाए है 40, 80, 160 और 320 का और 1-20 हमने skip कर दिया है ठीक तो वो भी आप कर सकते हैं कोई issue नहीं है चाहें तो और उसके बाद 5 microliter हमने यहाँ पर add कर दिया सीरम का सेंपल और यह add करने के बाद हमें अब जो है केवल और केवल H का हमें dilution बना रहे हैं और H का देखना है क्योंकि H में positive आया था वो हमें देखना है तो इसलिए 1-1 drop सभी में आपको उपर से ही add करना है mix नहीं करना है उस बात का विसे ध्यान रखना touch नहीं करना है मैं बार-बार बोल रहा हूँ ठीक तो उपर से ही आपको 1-1 drop सभी में add कर देना है अब add करने के बाद जैसे हमने mix करना है आपको पता है किस तरीके से mix करना है stick लेना है उसके में जो है एक side से एक ही circle में mix करना है side change करने के बाद दूसरे side से दूसरे circle को mix करना है इस तरीके से आप proper mix कर लें और प्रॉपर मिक्स करने के बाद सर्कल के बाहर नहीं जाना चाहिए उस बात को वेसे इसद्यान रखना है फिर मैं बता रहा हूँ यही छोटी छोटी साफधानिया है इस टेस्ट में बाकी और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इस तरीक से mix करने के बाद हमने इसको अच्छे से rotate करना है procedure आप देख सकते हैं कैसे rotate करना है वो मैंने आपको बताई दिया है और एक मिनिट के अंदर आप देख सकते हैं अगर किसी circle में positive आ रहा है तो वो आप observe कर सकते हैं और दो मिनिट तक आप देखें कि कौन से circle में जो है agglutination आ रहा है तो उसके हिसाब से आप इसको identify कर सकते हैं कि कहां तक और कौन से dilution तक जो है agglutination आ रहा है उस हिसाब से हम reporting करेंगे अगर 180 तक आ रहा है तो negative देते हैं और 180 के बाद अगर किसी circle में positive आता है तो हम बहां से positive देना स्टार्ट करते हैं पहले moderate होता है फिर severe infection है तो last वाले में भी आपको देखने को मिल जाएगा dilution में तो 1-60 के बाद 1-60 जो होता है वो moderate होता है infection अब आप इसमें देख सकते हैं केवल 2 में ही agglutination आ रहा है जो 20 और 80 का जो ratio बना है केवल उसी agglutination आ रहा है इस post में image आपको दिखा दूँगा ताकि आपको clear दिखाई दे जाए और जो 1-60 और 3-20 है उसमें नहीं आ रहा है आप इसमें भी देख सकते हैं और quality थोड़ा वीडियो का बढ़ा करके देखेंगे तो इस post आपको समझ में आ जाएगा और दिखाई देगा ताकि आपको समझने में दिख्कत न हो आकरी मैं image एट करूँगा image में आपको clear दिखाई देगा और आप इस तरीके से देख सकते हैं कि किस तरीके से agglutination आ रहा है ताकि आपको पहचानने में तिक्कत ना हो, आप किलियर देख सकते हैं, केवल दो में ही आ रहा है एकलिटिनेशन, बाकी दो में आखरी के दो में नहीं आ रहा है, तो अगर तीसरे नंबर में भी आ जाता है, तो हम पॉजिटिव इसको दे देते, वन इस्टू सिक्स्टी में अगर वन सिक्स्टी में आता तो, ठीक है, तो इस तरीक से इमेज में आप देख पा रहे होंगे, कि ये किलियर जो है, दो में ही आ रहा है, फोर्टी, वन इस्टू फोर्टी और वन इस्टू एटी में ही आ रहा है लिएकलिशन,